Welcome back to our channel guys. आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कि कैसे हम अपना खुद का एक countdown timer यहाँ पर बिल्ड कर सकते हैं, वो भी पाइथन की मदद से और बहुत ही आसानी से। तो चलिए यहाँ पर इस countdown timer की कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब भी हम पाइथन में टाइम से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट या किसी भी प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं तो वहाँ पर हमें रिक्वायरमेंट होती है एक मॉड्यूल की जिसका नाम है टाइम मॉड्यूल। ठीक है, तो हम फिलहाल में यहाँ पर टाइम मॉड्यूल को इंपोर्ट करते हैं, तो इंपोर्ट टाइम मॉड्यूल। ठीक है, अब यहाँ पर हम ज़्यादा कोई प्रोसेस नहीं लिखेंगे, हम डायरेक्टली एक यहाँ पर फंक्शन बनाएंगे। क्या करेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे। वो फंक्शन क्या करेगा, आपके टाइम के अकॉर्डिंग वो पूरी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करेगा। मतलब एक सिंपल फंक्शन डिफाइन करेंगे, वो अकेला फंक्शन आपके सारे काम कर देगा। मतलब आपके टाइम की कैलकुलेशन, आप जो टाइम दे रहे हो उसके हिसाब से आपके टाइम में डिक्रीज होना चाहिए अगर आप टाइमर लगा रहे हो तो। तो उसके बाद आपका फंक्शन आपको एक नोटिफिकेशन देगा कि आपका यहाँ पर टाइमर खत्म हो चुका है। इस टाइप से जितने भी काम आपके यहाँ पर टाइमर में होने चाहिए वो सारा काम एक लौता फंक्शन यहाँ पर करेगा। तो मैं यहाँ पर उस फंक्शन को डिफाइन करता हूँ और उस फंक्शन का नाम क्या होना चाहिए। मान लीजिए हमारा यहाँ पर countdown timer हम यहाँ पर बना रहे हैं खुद का, तो चलिए इसका नाम भी हम countdown timer ही रख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ काउंटडाउन, ठीक है, काउंट डाउन। ठीक है, हमारे फंक्शन का नाम ही हमने हमारे प्रोजेक्ट के नाम के ऊपर रख लिया ताकि आपको प्रॉपर समझ में रहे कि ये फंक्शन क्या कर रहा है। ठीक है, अब इस फंक्शन को फिलहाल में हम कुछ भी नहीं दे रहे हैं, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, आगे की प्रोसेस करते हैं। देखिए ये फंक्शन हमारा कंटिन्यूसली चलना चाहिए, उसको चलाने के लिए हम यहाँ पर एक वाइल लूप लगा देते हैं। ये क्या करेगा, डायरेक्टली हमारा फंक्शन क्या करेगा, एक बार रन होने के बाद जब तक हमारा टाइम खत्म नहीं होता हमारे टाइमर के हिसाब से, मान लीजिए आप थर्टी सेकंड दे रहे हो, फोर्टी फाइव सेकंड दे रहे हो, सिक्सटी सेकंड दे रहे हो, जितने अभी आप यहाँ पर टाइम लगाओगे उस टाइम के अकॉर्डिंग आपका जो लूप है वो कंटिन्यूसली चलते रहना चाहिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पर वाइल लूप में फिलहाल मैं अभी टी देता हूँ। अब ये टी क्या है, टी में हम यूजर से इनपुट लेंगे। चलिए बिना देरी किए पहले यही काम कर लेते हैं, हम यूजर से एक इनपुट ले लेते हैं। ठीक है, हम यहाँ पर टी नाम का एक वेरिएबल बनाते हैं जिसमें यूजर से इनपुट लेंगे और इनपुट लेते टाइम हम यूजर से कुछ पूछ सकते हैं। फिलहाल में हम यहाँ पर लिख देते हैं इंटर द टाइमर सेकंड या इंटर द टाइम. ठीक है, enter the time in seconds या मिनट्स। ठीक है, इन सेकंड्स कर देते हैं हम फिलहाल में, देन उसको मिनट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ठीक है, तो हमने टी नाम का एक वेरिएबल बनाया जिसमें हम यूजर से इनपुट लेंगे। ठीक है, और ये इनपुट क्या करेगा, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब भी हम यूजर से कुछ भी हमारे प्रोग्रामिंग में या पाइथन में मोस्टली जब भी हम कुछ इनपुट में लेते हैं तो बाय डिफॉल्ट जो उसका टाइप होता है ना वो क्या होता है, स्ट्रिंग होता है। और हमें यहाँ पर काउंटडाउन मतलब कुछ कैलकुलेशन करना है तो वहां पर एक इंटीजर वैल्यू की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, इस फंक्शन को देते टाइम, मतलब हमारा जो काउंटडाउन फंक्शन है यहाँ पर, उस फंक्शन को ये वैल्यू दूंगा, उससे पहले उसकी टाइप कास्टिंग कर दूंगा इंटीजर में। ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, उसको countdown timer को देने से पहले इंट में कन्वर्ट करता हूँ और इंट में कन्वर्ट करने के बाद इस टी की जो भी वैल्यू हमें यूजर देगा वो हम इस फंक्शन को पास करेंगे। तो मुझे यहाँ पर भी टी को मेंशन करना होगा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं स्क्रीन पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर टी को पास कर दिया और टी को हमारे फंक्शन को भी दे चुके हैं, ठीक है। इतना काम हो चुका है। अब वाइल लूप हमारा चलता रहेगा। अब वाइल लूप के अंदर क्या क्या करना है, तो हम यहाँ पर मिनट्स को ले आते हैं, उसका मिन्स ले लेते हैं और सेकंड्स का सेक ले लेते हैं, ठीक है। एंड अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको ड्यू मोड में डालना होगा जैसा कि आप सभी जानते हैं। और ड्यू मोड में हमें दो चीजों की रिक्वायरमेंट, एक तो टाइम जो हमें यूजर देगा वो हमने किसमें स्टोर किया है, टी में, ठीक है। सेकंड चीज, हम यहाँ पर सेकंड्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आपका एक सेकंड का जो मैटर है वो कब कंप्लीट होता है, 60 सेकंड में। 60 सेकंड के बाद आप वहां पर 120 सेकंड नहीं बोल सकते, वहां पर आपका कुछ मिनट देन कुछ सेकंड आपको बोलना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर फिलहाल में इसको क्या देते हैं, 60, मतलब अभी हम यहाँ पर सेकंड्स में बात कर रहे हैं। देन अब हमारा टाइमर डिफाइन करते हैं। तो मैं यहाँ पर ले आता हूँ टाइमर, और टाइमर को क्या करते हैं, फिलहाल में अगर आपने यहाँ पर कुछ चीज़ें रीड नहीं की है, जैसे हवर्स को क्या बोला जाता है, मिनट्स को क्या बोला जाता है, सेकंड्स को क्या बोला जाता है, तो आप गूगल पर रीड कर सकते हो कि उनको प्रोग्रामिंग में कैसे डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल में हम यहाँ पर सेकंड्स की बात कर रहे हैं, तो सेकंड्स को डिफाइन करते हैं किससे, जीरो टू डी से। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जीरो टू डी, ठीक है। ये हमारे सेकंड्स की डेफिनेशन है। अगर आप इसको हवर्स या मिनट्स में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आपकी इच्छा है, आप गूगल पर देख लीजिए कि हवर्स को और सेकंड सॉरी मिनट्स को कैसे डिफाइन किया जाता है। देन आप इसको सेकंड वाले पार्ट को उससे रिप्लेस कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, आपका प्रोग्राम सेम ही काम करेगा। देन आगे की बात करते हैं। अब हमारा काम हो चुका है यहाँ पर सेकंड्स का, तो अगेन मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जीरो टू डी। देन अब इसको क्या करेंगे, हम फॉर्मेट करेंगे। तो मैं यहाँ पर इसको फॉर्मेट करता हूँ। अब फॉर्मेट में फिलहाल में हम दो चीजें ले लेते हैं। देखिए, एक हवर्स होता है, एक मिनट्स होता है और एक सेकंड्स होता है। तो फिलहाल में हम यहाँ पर मिनट्स को और सेकंड को रिप्रेजेंट करेंगे, हवर्स को अभी फिलहाल में नहीं करते, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको फॉर्मेट में क्या करूंगा, एक मीन्स दे दूंगा, मतलब हमारा मिनट। देन हम यहाँ पर इसको दे देंगे सेकंड, हमारा सेकंड कौन सा है, सेक्स वाला, ठीक है। अब ये दोनों चीजें हम यहाँ पर लिख चुके हैं। अगला काम करते हैं। अब ये हमारा जो टाइमर चलेगा, अब ये बैकग्राउंड में चल रहा है, अब इसको आउटपुट स्क्रीन पर आपको यूजर को या आपका जो भी होगा उसको शो भी करना पड़ेगा ना। तो हम इसको शो करने के लिए प्रिंट स्टेटमेंट का यूज करते हैं और प्रिंट हम क्या करेंगे, फिलहाल में टाइमर को प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें टाइमर ही शो करना है यूजर को। देन एंड फंक्शन का यूज करेंगे। जब भी आपको प्रिंट की गई लाइन के एंड में कुछ भी मॉडिफाई करना हो, चाहे आप प्रिंट की गई लाइन के एंड में अजय लिखना चाहते हो या विजय लिखना चाहते हो, या लाइन के एंड में अगर आपको कुछ भी ऐड करना है, कुछ भी रिमूव करना है, या जो भी आपको फंक्शन ऐड करना हो, जो भी काम करना हो ईटीसी, ठीक है। मतलब यहाँ पर आप कुछ भी अगर करना चाहते हो लाइन के एंड में तो आप एंड फंक्शन की मदद से वहां पर कर सकते हो। फिलहाल में हम यहाँ पर बैक स्लैश आर का यूज करेंगे, जैसा कि आप सभी जानते हैं, क्योंकि हमें अगली लाइन में नहीं जाना है। अब टाइमर जब हमारा रन होगा ना, तो उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, टाइम को कुछ टाइम के लिए स्लिप मोड में डाल देते हैं। अब कितने सेकंड के लिए, सीधी सी बात है, हम यहाँ पर एक दो सेकंड की बात कर रहे हैं, तो फिलहाल में मैं यहाँ पर एक सेकंड को लेता हूँ, आप यहाँ पर दस सेकंड को भी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। देन अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हमारी जो टी की वैल्यू है या टी को हम असाइन करेंगे, वो किससे करेंगे, माइनस इक्वल टू, फिलहाल में वन से इंक्रीज करते हैं। अगर आप चाहते हो कि टू से इंक्रीज करना है, दस से इंक्रीज करना है, या मान लीजिए आपको घटाना है, तो घटाना हो तो आप दस कर सकते हो, दस सेकंड के हिसाब से आपका टाइमर चलेगा। आप सौ सेकंड के हिसाब से उसको घटा सकते हो, आपकी इच्छा है। फिलहाल में हम चाहते हैं कि हमारा one by one second decrease होता हुआ है और हमारे टाइमर में बढ़िया से हमको एक एक सेकंड शो हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा बढ़िया से एक कंप्लीट हो चुका है countdown timer. लेकिन यहाँ पर एक चीज और कमी है जिसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रिंट स्टेटमेंट में। और प्रिंट स्टेटमेंट में हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं कि योर टाइम इज अप, मतलब अभी फिलहाल में आपका टाइम यहाँ पर खत्म हो चुका है। जब आपका टाइमर कंप्लीट होगा, मान लीजिए थर्टी, थर्टी सेकंड्स के लिए आपने यहाँ पर टाइमर लिया था, देन आपका टाइमर खत्म हो गया, थर्टी सेकंड्स आपके खत्म हो चुके हैं, तो उसके बाद आपको आउटपुट स्क्रीन पर कुछ मिलना चाहिए जिससे आपको पता चले कि आपका टाइमर खत्म हो चुका है या आपका टाइम खत्म हो चुका है, ठीक है। तो लास्ट पे आपको एक प्रिंट स्टेटमेंट मिल जाएगा कि योर टाइम इज अप, मतलब आपका टाइम खत्म हो चुका है, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया से हमारा यहाँ पर countdown timer बन चुका है। इसको एक बार रन करके चेक करते हैं कि प्रॉपर अभी फिलहाल में काम कर रहा है या नहीं। तो प्रोग्राम को रन करते हैं, run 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 to the loop, और ये कनेक्टिंग टू कंसोल, और ये पूछ रहा है enter the time in seconds. मान लीजिए मैं यहाँ पर इसको देता हूँ थर्टी सेकंड्स, ठीक है, और इंटर प्रेस करता हूँ। तो बहुत ही बढ़िया से गाइस देखिए यहाँ पर बढ़िया से लिखा आ रहा है ट्वेंटी सिक्स सेकंड, ट्वेंटी फाइव सेकंड, और बढ़िया से हमारा काम हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एक कमी है, देखिए बार बार प्रिंट हो रहा है हर सेकंड के बाद योर टाइम इज अप. ऐसा क्यों हो रहा है? ये वाली जो प्रिंट स्टेटमेंट है ना, ये बार बार रन नहीं होना चाहिए। ये क्या होना चाहिए, हमारे प्रोग्राम के पूरे एक बार कंप्लीट होने के बाद ही प्रिंट होना चाहिए, हर सेकंड पे प्रिंट नहीं करना है हमको। तो चलिए इसको यहाँ पर फिलहाल में क्लोज करते हैं, और ये जो प्रिंट स्टेटमेंट हमने यहाँ पर वाइल लूप के अंदर लगाया है इसको थोड़ा सा बाहर कर देते हैं। अब क्या होगा, आपका जो वाइल लूप है ना वो पूरी तरह से जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ही आपका यहाँ पर आउटपुट स्क्रीन पर शो होगा कि योर टाइम इज अप, मतलब आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो अगेन इस प्रोग्राम को रन करके चेक करेंगे, run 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 to the loop, और यहाँ पर देखिए enter the time in seconds, मान लीजिए मैं पंद्रह सेकंड लिखता हूँ, ठीक है, देन इंटर।
आप बहुत ही बढ़िया से देखिए यहाँ पर आपका टाइमर चल रहा है और जो बार बार यहाँ पर प्रिंट स्टेटमेंट आ रहा था ना कि योर टाइम इज अप, वो भी रिमूव हो चुका है। तो आई होप कि आपको यहाँ पर आपका जो खुद का एक countdown timer बनाना सीखना था वो आप सीख चुके होंगे और बहुत ही बढ़िया से आपको समझ में आ चुका होगा। और लास्ट पे लिखा आ रहा है देखिए योर टाइम इज अप, तो बहुत ही बढ़िया से गाइस हमारा यहाँ पर countdown timer प्रिपेयर हो चुका है। आई होप कि आपको ये सारी चीजें जो मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन की है वो समझ में आ चुकी होगी। अगर नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नो डाउट आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। अब बात करते हैं हमारे इस चैनल की। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को विजिट नहीं किया है तो काइंडली गाइस हमारे चैनल को विजिट कर लीजिए। यहाँ पर आपको पाइथन से रिलेटेड बहुत सारे प्रोजेक्ट मिल जाएंगे जिनसे आप अपनी स्किल्स को काफी हद तक इंप्रूव कर सकते हो। तो फिलहाल मैं इस लेक्चर में इतना ही। Thank you so much for watching and I will see you in next video guys.